कोई कि वेलकम क्लास , इन इस लेक्चर वी विल झिसकूज अबॉट दा कॉर्बब डिमेंशन चेकर है इसके पहले अम लोगं प्ढ़ लिया कि कॉर्बब क्या ओता है , बिहेवियर अफ और चाफ व कैसा होता क्या होता है ACI American Concrete Institute का एक कोड है ACI उसकी हेल्प से हम लोग Sear Friction Theory की हेल्प से हम लोग आपकोर्बल डिजाइन करते हैं ठीक है अब अक्कॉर्डिंग टू IS456 एक्कॉर्डिंग टू IS456 2000 К्रॉबल की टूबल का क्या होता है कॉर्बल की दिमेंशनिंग कैसे होती है कॉर्बल की डिजारीनिंग कैसे करते हैं क्या क्या एक जेंशन से हम लीवर आम कैसे क्यल्पलेट करेंगे तो मतलब कॉर्वे से रिलेटेट सारी चीज़े दी हुई है ठीक है क्लाज नमबर 28 में आपको सारी चीज़े मिल जाएंगे ठीक है क्लाज नमबर 28 में आपको सारी चीज़े मिल जाएंगे वह क्या क्या है क्लाज नमबर 28 में आपको सारी चीज़े मिल जाएंगे वह क्या क्या है फॉस्टी सेकंड चीज डिजाईन प्रोसेस है ठीक है डिजाइन प्रोसेश है रिइनफॉर्स्मेंट डिटी टील से डिटील्स है कि कैसे हम डिटेल्स प्रोवाइड करेंगे ठीक है यह सब चीजे हम लोगो को Clause No. 28 IS 456-2000 में available है, तो अब हम लोग पढ़ते हैं कि Corbel की Dimensions क्या क्या होती है, तो the initial dimensioning of the Corbel is carried out from the following principles, तो कुछ principles दी गई हैं, उनकी help से हम लोग क्या करते हैं, Corbel की Dimensioning करते हैं, The first point is, the ultimate bearing pressure on concrete should not exceeded the following, the ultimate bearing pressure on the concrete should not be exceeded the following are the values generally recommended, मतलब, जो ultimate bearing pressure on concrete पे, जो Corbel पे लग रहा है, वो following values से जादे नहीं होनी चाहिए, The first value is bearing with no padding material, is equal to 0.4 FCK, मतलब bearing जो है, जो आपका concrete है, उस पे कोई padding material नहीं हो, ठीक है, Padding material in the sense, कोई भी concrete के उपर, कोई भी member या other चीजें, जो इससे हम जैसे paint या other finishing products जो यूज करते हैं, वो आपका उसमें नहीं हो, ठीक है, उस case में आपका हमारा क्या होगा, कि जो bearing pressure होगा, वो आपका 0.4 FCK होगा, ठीक है, FCK क्या है आपका characteristic strength, characteristic strength of concrete, of concrete, FCK क्या characteristic strength of concrete, The second is bearing in cement mortar is equal to 0.6 FCK, मतला bearing pressure, आपका cement mortar के case में कितना है, 0.6 FCK, bearing on steel plate, cast into member, Okay, तो is equal to 0.8 FCK for BIS and 0.9 FCK for IS, ठीक है, तो third का मतलब क्या है, कि जैसे कि यह आपका corbel है, इस particular surface पे एक हम लोग steel की plate cast करते हैं, यह क्या आपका steel plate है, क्या है, steel plate, यह अगर हम लोग cash कर देते हैं, तो इस case में, sigma BR की value 0.8 और 0.9 FCK होगी, ठीक है, 0.8 और 0.9 FCK, basically हम लोग यह 0.8 FCK use करेंगे अपने design में, ठीक है, हम लोग अपने design में जब bearing pressure निकालेंगे, तो sigma BR is equal to, या bearing pressure is equal to 0.8 FCK use करेंगे, ठीक है, तो यह हमारा basically use होता है, okay, the next point is, the width of the member should be determined from the size of bearing required, from the size of bearing required, if the plate is used, the size of bearing plate is to be calculated by assuming that the bearing stress should not be greater than 0.8 FCK, इस पूरे point का मतलब यह है, कि आप सिगमा BR निकालेंगे 0.8 FCK, ठीक है, 0.8 FCK से greater नहीं होना, तो हम maximum design में हमें साम क्या करते हैं, ultimate value लेके चलते हैं, तो 0.8 FCK, हम लोग बेरिंग प्रेशर निकालेंगे, उसके एरिया निकालेंगे, area क्या होगा, load upon sigma BR, ठीक है, यह जो है force है, जो corbel पे act कर रहा है, क्या कर रहा है, corbel action कर रहा है, ठीक है, acting on corbel, ठीक है, यह निकल गया, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग bearing pressure निकालें, फिर area निकाल लिए, ठीक है, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, column face, जो column face होगा, column face होगा, उसकी help से length of corbel निकालेंगे, क्या निकालेंगे, length of corbel निकालेंगे, column face की help से हम लोग length of corbel निकालेंगे, उसके बाद width निकालने के लिए, B निकालने के लिए हम लोग area upon length कर देंगे ठीक है हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले sigma bearing pressure निकालेंगे bearing pressure निकालने बाद area निकालेंगे तो area कैसे निकलेगा पहले bearing pressure आपका निकलेगा 0.8 FC के से 0.8 FC के हम निकाल दिए बिएरिंग प्रेशर निकल गया है नेक्स आप आता है कि हम लोग अ म एरिया निकल के अकवान इसको कम लोग क्या तो width of member should be determined from the size of bearing required मतलब यह कहने का मतलब यह है कि जो इतनी bearing required है वहां से हम लोग क्या करेंगे width of corbel निकालेंगे if the plate is used अगर plate use हो रही है the size of bearing plate is to be calculated by assuming that the bearing stress should not be greater than 0.8 FC अगर कोई plate use हो रही है तो जो bearing plate की size होगी उसको हम लोग कैसे निकालेंगे कि जो bearing stress लग रहा है वो 0.8 FC के से ज्यादा नहीं लगेगा particular okay next point is the value of a by d the value of a by d what is a? a is equal to shear span a is shear span d is effective depth what is effective depth ठीक है तो ratio of a by d should not be greater than 0.6 ठीक है तो जो a by d ratio है या shear span by effective depth ratio है वो आपका 0.6 से ज्यादा नहीं होना चाहिए and in any case अगर कोई ऐसा case generate होता है कि वो 0.6 से ज्यादा हो रहा है तो it should not be exceed 1 okay मतलब 1 से ज्यादा उस case में फिर नहीं होना चाहिए अगर किसी in any case it should not exceed 1 okay the depth at far end should be at least one half of the depth at support इसका मतलब यह है कि for example यह corbel है ठीक यह depth है आपका d1 यह depth है d2 ठीक है यह क्या है support पे है यह है far end ठीक है तो इस particular कहने का मतलब है कि d1 and d2 is equal to d1 by 2 ठीक है जो d1 है जो far end का depth है वो आपका support end के depth के half होगा ठीक है इसका कहने का simple यह मतलब है कि आपका face जो है corbel के face का जो depth है वो आपके support के depth का half होगा ठीक है अब आता है assumptions की क्या क्या assumptions है कि हम लोग corbel के design में देखेंगे what are the assumptions which should consider in the designing of the corbel तो first assumption first point is a corbel is designed for the limit state of collapse तो जो corbel होगा उसको हम लोग design करेंगे limit state of collapse के तो पहले हम लोग limit state of collapse देख लेते हैं क्या होता है तो जैसे हम लोग design करते हैं LSM में हमारा तीन conditions होती है एक होता है सर्सविल्टी एक होता है हमारा collapse ठीक है तो सर्सविल्टी क्या होती है कि वो condition उस particular beam का या वो values हम लोग load की लेंगे जब उस समय हमारा जो particular structure वो service में रहे मतलब under process है मतलब उस पर work load लग रहा है उस पर काम चला है और कोई भी cracks नई generator है तो मतलब serviceability का मतलब यह होता है before crack before cracking ठीक और collapse का मतलब होता है limit of collapse का मतलब कि even after cracking even after cracking we can collapse का मतलब यह होगा आपका collapse का मतलब यह होगा LSM collapse का मतलब यह होगा कि even after cracking even after cracking we can design और design से अच्छा क्या होगा analyze the structure मतलब limit of collapse का simple सा यह मतलब है कि अगर उस particular structure में उस particular structure में आपका कुछ crack आ जाता है ठीक है तो उस crack के आने के बाद भी हम लोग क्या कर सकते है particular analyze कर सकते हैं उस structure को ठीक है लेकि serviceability के case में यह नहीं होता है serviceability के case में यह होता है कि आपका जो लोड होगा वह आपका service जब तक होगा मतलब जब first crack generate होने होगा उसके पहले तक की value हम लोग consider करेंगे ठीक है add the first crack value उसके पहले तक हम लोग क्या करेंगे values लेंगे मतलब उसके पहले तक हमारी क्या होती है limit state of sustainability होती है उसके बाद हम लोग का limit state of collapse start होता है ठीक है now the second point is the concrete and reinforcement in the corbel are designed on the basis of trust analogy that is simple strut and tie system मतलब जो concrete है और reinforcement है वो हम लोग trust analogy के basis पे use करेंगे तो strut and tie system क्या होता है आपका strut and tie system ये basically क्या होता है कि इसमें हम लोग lamies theorem की help से हम लोग lever arm की value define करते हैं क्या करते हैं lever arm की values निकालते हैं हम लोग z की value निकालते अब इस value के निकालने के बाद हम लोग moment निकाल लेंगे moment निकालने के बाद est निकाल लेंगे est निकालने के बाद spacing निकाल लेंगे तो हमारा वो particular member design हो जाएगा मतलब जो concrete और reinforcement की value हम लोग किस से निकाले है इस्टठी सिस्टम से इस्ट्रट्ट्टाई सिस्टम में लामीस थीवरम होता है रेंगल आपका 3 x 4 system पर बना होता है suppose यह कोई एक ट्रेंगल है यह अलफा है यह बीटा है यह िता गामा है ठीक है यह P force है यह Q है यह R है ठीक है तो यह क्या होता है Sine Sorry Sine B P upon Sine Beta is equal to Q upon Sine Alpha is equal to R upon Sine गामा इस तरह से question बनता है और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं इसका particular force निकालते हैं ठीक है इसको हम लोग आगे lever arm की जब derivations करेंगे तो उसमें हम लोग अच्छे से देख लेंगे ठीक है Next आता है point assumption है The resistance provided to the horizontal force should be greater than one half of the design vertical load of the corbel The resistance provided to the horizontal force should be greater than one half of the design vertical load of the corbel इसका कहने का मतलब यह है कि अगर corbel पे P force लग रहा है ठीक है जो आपका vertical लग रहा है ठीक है जो horizontal force होगा वो P by 2 से बड़ा होगा ठीक है यह कह सकते है कि horizontal force should not be less than ठीक है एक चीज़ और कह सकते है कि horizontal force should not be less than P by 2 मतलब P by 2 से जो horizontal force है वो कम नहीं होना चाहिए ठीक है इसका भी हम लोग यूज करेंगे आपका design के example में जब हम लोग design करेंगे design step तो उसमें calculation of forces आता है तो वो चीज़े हम लोग वहाँ पे calculate करेंगे उस lecture में देखेंगे next आपका आता fourth the compatibility of strain between the strut and tie should be satisfied at the root of corbell मतलब corbell के root पे मतलब column और beam के interface पे strain की compatibility of strain should be satisfied मतलब जो strain की values है वो satisfy करनी चाहिए तो strain की values क्या क्या है आप यह देखेंगे यह strains की value क्या होती है epsilon c is equal to 0.0035 और epsilon s जो होता है आपका वो होता है 0.87 fy upon es plus 0.002 इन values को आपकी जो strain की values आएंगी उससे कम आनी चाहिए यह दोनों values क्या आपकी limiting values है या yielding values है epsilon c क्या है आपका strain in concrete epsilon c क्या है आपका strain in concrete जो एक constant value है इसकी value होती है 0.0035 epsilon s क्या है strain in steel इसकी value 0.87 fy upon es plus 0.002 होती है fy क्या है आपका tensile stress in steel है es क्या है आपका यह आपका young modulus of elasticity in steel है ठीक है तो जो हम लोग calculated strain होगा steel का वो आपका yielding strain से कमाना चाहिए ठीक है तो उस particular में हम लोग formula क्या लगाते है निकालने के लिए आपका तो epsilon s calculated is equal to d minus x upon x epsilon c, epsilon c आपको बता दिया concrete है d के effective depth है x क्या है depth of compression zone depth of compression zone ठीक है तो इस particular value से और esc क्या होना चाहिए आपका epsilon c से कमाना चाहिए epsilon sc क्या है आपका epsilon s से कमाना चाहिए ठीक है तो यहां से हम लोग compatibility check कर लेंगे उस particular strain की की वो है कि नहीं है ठीक है अब next topic जो हम लोग का है calculation of lever arm की हम लोग lever arm कैसे calculate करेंगे ठीक है तो lever arm क्या होता पहले सबसे पहले हम लोग lever arm समझते हैं lever arm क्या होता तो lever arm lever arm is the distance between distance between tensile force या stress and compressive stress in beam तो basically जब हम लोग stress बनाते हैं stress इस तरीके से sorry जब हम लोग singular reinforced beam में stress diagram बनाते हैं तो वह आपका इस तरह बनता है ठीक है तो basically यह जो होता है यह आपका tensile और यह compressive इन दोनों के बीच के distance को हम लोग क्या बोलते हैं यह जो distance होगा यह आपका क्या होगा lever arm होगा ठीक है क्या होगा अब particular corbel के case में हम लोग कैसे calculate करेंगे ठीक है तो figure हम लोग समझते हैं कि figure यह है एक आपका column यह आपका क्या एक column है ठीक है यह आपका corbel है P आपका vertical force है F C क्या है आपका stress in compression है F T क्या है आपका stress in tension Z आपका lever arm है ठीक है तो यह आपका stress diagram है इस particular के लिए F T क्या है Tensile force in steel C क्या है Tensile force in compressive force in cement concrete A is the shear span अब हम लोग इस particular force को triangle of law forces से देखेंगे ठीक है तो suppose इस particular question में इस तरह से होगा आपका जैसे यह अगर depth है तो जैसे यह लंबा length बढ़ेगी यह आपका क्या होगा vertical होगा एक force तो यहां पर लग रहा है F T एक force यहां लग रहा है और एक force इस particular action पर लग रहा है तो उसको resultant बनेगा इस तरह ठीक है उसका क्या बनेगा F T बनेगा उपर नीचे से P आ रहा है तो P और F C इस तरह से ठीक यह हो गया अब उसके आद angle हम लोग देख लेते हैं कि angle कैसे इसमें आएगा तो यह theta है यह आपका क्या है 90 degree ठीक और यह आपका क्या हो जाएगा इस angle के लिए suppose वो 5 है 5 is equal to 180 degree minus 90 degree minus plus theta तो यह हो जाएगा 90 minus theta तो 5 क्या हो जाएगा अगर यह 5 है तो 90 minus theta हो जाएगा ठीक है तो यहां से हम लोग क्या करेंगे कि strut and tie action follow liver arm of the stress block in a corbell can be determined using the truss analogy ठीक है liver arm कैसे हम find करेंगे truss analogy से by triangle law of forces using lami's theorem p upon sin pi minus theta is equal to ft upon sin 90 plus theta is equal to fc upon sin 90 degree ठीक है तो lami's theorem की help से यह equation हम denote कर लिए तो यहां से जब हम इसको change करेंगे तो क्या जाएगा p upon sin theta is equal to ft upon cos theta is equal to fc ठीक है तो यह हमारा बन जाएगा उसके बाद tension force जो होगा ft की value यहां से हम निकालेंगे तो यहां से हम लोग क्या करेंगे दो equations ले लेंगे particularly इस दोनों को तो p upon sin theta is equal to ft upon cos theta तो ft निकालना है तो ft क्या हो जाएगा p cos theta by sin theta यह क्या हो जाता है आपका cos theta upon sin theta क्या होता है cot theta होता है yहां से ही हो गया p cos theta ठीक है तो यह value p cos theta क्या हो जाएगा a by z हो जाएगा a by z particular figure में देखो यह value क्या है आपकी A है यह value क्या है? A है ठिक यह क्या है? Z है तो cot theta यह क्या हो जाएगा? A square plus Z square cot theta क्या होता है आपका? cot theta क्या होता है? hypertenues upon sorry cot theta आपका क्या हो जाएगा? B by P ठीक है? तो B क्या है? A है और P क्या है? Z है A by Z हो जाएगा cot theta ठीक है? तो यहां से क्या हो जाएगा? P यहां से पाई Z से मुसी तरह FC निकालेंगे तो FC क्या हो जाएगा? P cosec theta तो P is equal to under root A square plus Z square upon Z ठीक है? यहां से FC निकाल गया ठीक अब हमको lever arm जो है आपका singly supported beam के case में lever arm होता है D minus 0.42 X क्या होता है? तो यहां से हम लोग X क्या है आपका? हम लोग X निकालेंगे तो X क्या हो जाएगा? X is equal to 2.32 D minus Z The force of compression in concrete is also given by जो compression होता है force उसको हम लोग एक और formulae से denote करते हैं, वो क्या होता है? FC is equal to 0.36 sigma C के B X cos theta ठीक है? तो FC is equal to क्या हो जाएगा? 0.36 sigma C के B 2.38 X की value यहां put करेंगे D minus Z cos theta A by under root A square plus Z square यह हमारा third equation हो गया और उपर second equation है दोनों को equate करेंगे तो आपका value हैगी 0.86 sigma C के B D 1 minus Z by D A by Z A by under root A square plus Z square is equal to under root A square plus Z square upon Z P ठीक है? यहां से values हम लोग simplify करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि P upon 0.8 sigma C के B D को alpha माल लेंगे और A by D को beta माल लेंगे तो हमारा जो fourth equation है वो आ जाएगा alpha A square plus D square plus Z square by D square is equal to 1 minus Z by D A by D plus Z by D ठीक है? यहां से आने के बाद हम लोग क्या करेंगे? इसको solve करेंगे ठीक है? तो solve करने के बाद हमारी value आ जाएगे Z square upon D square minus beta upon alpha plus beta Z by D plus alpha beta square upon alpha plus beta is equal to 0 ठीक है? तो इस particular equation से हम लोग क्या करेंगे? आपका lever arm calculate करेंगे ठीक है? for the given values alpha and beta the values of Z by D can be calculator from the equation 5 equation 5 की help से हम लोग क्या करेंगे? कि आपका Z by D की value find करेंगे उसके Z by D की value suppose something आ गए Z by D 400 के अपरॉक्स आ गया D हमको पहले से पता रहेगा और Z हम लोग निकाल लेंगे Z क्या हो जाएगा? 400 into D हो जाएगा ठीक है? तो इस तरीके से हम लोग lever arm calculate करेंगे ठीक है? basically आपका lever arm बहुत important होता है lever arm calculate हो जाएगा तो वहाँ से हम लोग क्या करेंगे? कि आपका AST निकाल सकते हैं AST निकालने के बाद हम लोग number of bars calculate कर लेंगे number of bars याद spacing निकालेंगे ठीक है? इसके बाद next lecture में हम लोग इसके बाद के lecture में हम लोग क्या पढ़ेंगे? design steps पढ़ेंगे ठीक है? क्या पढ़ेंगे? design steps and एक numerical solve करेंगे ठीक है? एक numerical solve करेंगे ठीक है? तो next lecture में हम लोग design steps पढ़ेंगे design steps क्या क्या है आपको दे देते हैं कि first step में आप लोग corbel dimensions निकालेंगे क्या निकालेंगे corbel dimensions second step में आप लोग liver arm calculate करेंगे third step में आप लोग force calculate करेंगे force calculation ठीक है उसके next में EST calculate करेंगे और check लगाएंगे ठीक है उसके बाद shear capacity निकालेंगे तो यह आपके कुछ steps हैं जिसकी help से हम लोग corbel design करते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे corbel dimension फिर liver arm फिर force calculate करेंगे फिर EST निकालेंगे check लगाएंगे minimum maximum check देखेंगे कि क्या minimum criteria है area of steel का क्या maximum criteria है steel का और इसके बाद हम लोग CR capacity निकालेंगे तो यह basically इस lecture में हम लोग liver arm तक calculate करते हैं आप लोग यहां तक देख लीजेगा ओके next lecture में हम लोग फिर आपका design steps के बारे में बात करेंगे ठीक है design steps के बारे में बात करेंगे तो particularly यहां पर अलफा और बीटा की वैलू आप लोग calculate कर लेंगे तो जैड़ बाई डीकलेट हो जाएगा जैड़ बाई डीकलेट हो जाएगा तो आप इसके बाद हमारा step आता है depth of compression zone निकालना x की वैलू निकालना फॉर एक्जामपल आपका f415 के लिए f415 के लिए x by d जो होता है वो आपका 0.48 के आसपास होता है ठीक है तो यहां से हम लोग x by d निकालना और यह चेक करेंगे कि जो x है वो हमारी इससे वैलू से जादे आनी चाहिए ठीक है तो यहां से हम लोग limiting value चेक कर सकते हैं ओके तो इस particular में हम लोग leaver arm calculate करके आगे की procedures देखेंगे next lecture में हम ठीक है नेक्स लेक्शर में हम लोग design steps पढ़ेंगे design steps और procedure for designing of corbell और उसके बाद फिर हम लोग numerical लगाएंगे ठीक है करवेल डिजाइन देखेंगे करवेल डिजाइन step and solve one numerical on it one numerical on it हम लोग क्या करेंगे करवेल डिजाइन step देखेंगे और उस पर एक numerical solve करेंगे next lecture में okay for this lecture it's okay if now in the next lecture we will discuss about the design steps till now thank you for watching this and thanks the class